प्रवासी श्रमिकों पर बी एस पी Congress में वार पलटवार की राजनीति शुरू हो गई है। Mayawati ने Congress पर प्रवासी श्रमिकों को लेकर निशाना साधा। Mayawati ने ट्वीट कर कहा, प्रवासी श्रमिकों की दुर्दशा की असली जिम्मेदार Congress है। जिसके बाद Congress का Mayawati पर पलटवार सामने आया। Congress की तरफ से किए गए ट्वीट में कहा गया, आपने यूपी की जनता को लूटकर महल खड़ा किया, क्या Mayawati जी का महल एक दिन के लिए भी गरीबों के लिए खोला गया? माया Mayawati ने ट्वीट किया, आज पूरे देश में कोरोना लॉकडाउन के कारण करोड़ों प्रवासी श्रमिकों की जो दुर्दशा दिख रही है उसकी असली कसूरवार Congress है, क्योंकि आजादी के बाद इनके लंबे शासनकाल के दौरान अगर रोजी रोटी की सही व्यवस्था गांव शहरों में की होती तो इन्हें दूसरे राज्यों में क्यों पलायन करना पड़ता। वैसे ही वर्तमान में कांग्रेसी नेता द्वारा लॉकडाउन त्रासदी के शिकार कुछ श्रमिकों के दुख दर्द बांटने संबंधी जो वीडियो दिखाया जा रहा है वो हमदर्दी वाला कम व नाटक ज्यादा लगता है। Congress अगर ये बताती है उसने उनसे मिलते समय कितने लोगों की वास्तविक मदद की है तो ये बेहतर होता। साथ ही बीजेपी की केंद्र व राज्य सरकारें Congress के पद चिन्हों पर ना चलकर इन बेहाल घर वापसी कर रहे मजदूरों को उनके गांव शहरों में ही रोजी रोटी की सही व्यवस्था करके उन्हें आत्मनिर्भर बनाने की नीति पर यदि अमल करती हैं तो फिर आगे ऐसी दुर्दशा इन्हें शायद कभी नहीं झेलनी पड़ेगी। जी हां, Mayawati के हमले के बाद अब Congress ने जवाबी हमला किया है। Congress की मनरेगा जैसी योजनाएं इस आपदा के दौर में सबसे ज्यादा काम आ रही हैं। छत्तीसगढ़ में Congress ने न्याय योजना लागू कर किसानों के बैंक अकाउंट में सीधा पैसा डालना शुरू किया। आपने यूपी की जनता को लूटकर अपना महल खड़ा किया और इस संकट के समय उस महल को मदद के लिए खोला भी नहीं। क्या इस आपदा के दौरान Mayawati जी के महल को एक दिन के लिए भी गरीबों वंचित लोगों के लिए खोला गया? क्या उनके महल से किसी को मदद मिली? मान्यवर कांशीराम के नाम पर बनी अधिकतर कॉलोनियों में राशन नहीं पहुंच रहा है, लेकिन इस महल से क्या वहां मदद पहुंचाई गई?